हेलो बच्चों, जो लेटेस्ट न्यूज आ रहा है C S W T May 24 exam related, ध्यान से बातें को सुन लीजिएगा। अगर आप लोग C S W T May 24 का एग्जाम अच्छे से देना चाहते हैं, ऑफिशियल अपडेट करेंगे ही करेंगे, लेकिन साथ में आप लोगों को अलर्ट करना है कि बिना कोई टेंशन के अगर आप लोग C S W T May 24 का एग्जाम देना चाहते हैं, बहुत सारे बच्चे रजिस्ट्रेशन करने के बावजूद भी अपीयर नहीं कर पाते हैं क्योंकि सही से उनको प्रॉपर गाइडेंस नहीं मिलता है। आपके एग्जाम रिलेटेड टाइमली सारा अपडेट, कैसे एग्जाम में अपीयर करना है, एडमिट कार्ड, मॉक टेस्ट से रिलेटेड सारा अपडेट इस चैनल पे आएगा। अगर आप लोग इस चैनल पे आ चुके हो, सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज बच्चों सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा C S W T May 24 वाले बच्चों के साथ, क्योंकि उनके लाइफ का सवाल है बच्चों, प्लीज शेयर कर दीजिएगा। सी एस डब्ल्यू टी का व्हाट्सएप ग्रुप हो, टेलीग्राम ग्रुप हो या अपने फ्रेंड्स के साथ डायरेक्ट शेयर कीजिए बच्चों, इस वीडियो को शेयर कीजिए। तो आप लोगों के जानकारी के लिए बता दें बच्चों, C S W T May 24 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है बच्चों, ध्यान से बातें को सुनते रहिएगा। C S W T May 24 का रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट क्या है बच्चों? 15 अप्रैल 2024 है। 15 अप्रैल 2024 से पहले तक आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना होगा। जो बच्चे रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं आराम से रिलैक्स होकर के पढ़ाई करें। एग्जाम फॉर्म फिल नहीं करना होता है, सिर्फ और सिर्फ रजिस्ट्रेशन करना होता है, जिसका लास्ट डेट है 15 अप्रैल 2024। बच्चों इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा C S W T May 24 वालों के साथ। अगर 15 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन नहीं करेंगे तो 16 अप्रैल से बच्चे ये भूल जाए, उनका अटेम्प्ट मई 24 में होगा। सीधा अपने आप को पोस्टपोन मान ले, सीधा वो लोग चले जाएंगे जुलाई 24 के लिए। अभी समय है बच्चों, एक दिन बचा हुआ है, 15 अप्रैल 2024 आखिरी डेट है। कैसे रजिस्ट्रेशन करना C S W T May 24 के लिए? ऑनलाइन एग्जाम होता है, ऑनलाइन ही रजिस्ट्रेशन करना होता है। इस एग्जाम के लिए कोई भी एग्जाम फॉर्म फिल नहीं करना होता। तो रजिस्ट्रेशन कैसे करना, वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। मई 24 का नोट कर लो सब लोग, मई 24 का एग्जाम कब हो रहा है? 4 मई 2024 को। जल्द ही आपके एग्जाम रिलेटेड नोटिफिकेशन आने वाला है, सारा अपडेट इस चैनल पे मिलता रहेगा। एक बार फिर से बोल रहे हैं, आप लोगों का एग्जाम मई 24 का सी एस डब्ल्यू टी का एग्जाम 4 मई 2024 को हो रहा है। एग्जाम के डेट में कोई भी चेंजेस नहीं किया गया। लेकिन बच्चों अगर आप लोग अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए हो, सीएस बनने का ख्वाब है, लेकिन अगर आप लोग अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किए हो तो देख क्या रहे हो, सोच क्या रहे हो, समय नहीं है हम लोगों के पास बच्चों। वीडियो को शेयर करो और हाँ, जो लोग रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं जल्द से जल्द रजिस्ट्रेशन करें। रजिस्ट्रेशन करने वाले वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बच्चों आपका लाइफ का सवाल है, प्लीज वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। जो बच्चे रजिस्ट्रेशन नहीं किए होंगे टाइमली कर पाएंगे। मेरे पास डाउट आना स्टार्ट हो जाता है, क्या 16 अप्रैल से दूसरा मौका मिलेगा मई 24 के लिए? जिसका जवाब है जी नहीं बच्चों, वो लोग अपने आप को समझ लेंगे, उनका अटेम्प्ट पोस्टपोन।